हेलो दोस्तों, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। आज आपके लिए महत्वपूर्ण मॉक टेस्ट लेकर तैयार हैं। जो भी इस चैनल में नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी क्लास का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। आइए बात करते हैं आज के पहले क्वेश्चन की। पहला क्वेश्चन है, सेरेब्रम किससे संबंधित है? सेरेब्रम किससे संबंधित है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, मस्तिष्क। मस्तिष्क इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, मनुष्य के मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग है। मनुष्य के मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, पर मस्तिष्क। पर मस्तिष्क इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, मानव शरीर की किन कोशिकाओं में सबसे कम पुनर्योजन शक्ति होती है? मानव शरीर की किन कोशिकाओं में सबसे कम पुनर्योजन शक्ति होती है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर एक, सतीक्ष कोशिकाएं। सतीक्ष कोशिकाएं इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, मनुष्य में मेरुदंड से कितनी जोड़ी तंत्रिका निकलती है? मनुष्य में मेरुदंड से कितनी जोड़ी तंत्रिका निकलती है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, इकतीस। इकतीस इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रण केंद्र कहाँ पर है? प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रण केंद्र कहाँ पर है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, कशेरुक रज्जु में। कशेरुक रज्जु में इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, ऑक्सीजन की उपस्थिति में सुक्रोज का CO2 एवं जल में ऊर्जा निर्मुक्त होने के साथ पूर्ण रूपांतरण होने को कहते हैं। ऑक्सीजन की उपस्थिति में सुक्रोज का CO2 एवं जल में ऊर्जा निर्मुक्त होने के साथ पूर्ण रूपांतर होने को कहते हैं। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर एक, वायु श्वसन। वायु श्वसन इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, हमारी छोड़ी हुई सांस की हवा में CO2 की मात्रा लगभग कितनी होती है? हमारी छोड़ी हुई सांस की हवा में CO2 की मात्रा लगभग कितनी होती है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर एक, चार प्रतिशत। चार प्रतिशत उसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, क्रेब्स चक्र में किसका संश्लेषण होता है? क्रेब्स चक्र में किसका संश्लेषण होता है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, पायरुविक अम्ल। पायरुविक अम्ल इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, नेफ्रॉन किससे संबंधित है? नेफ्रॉन किससे संबंधित है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, वृक्क। नेफ्रॉन वृक्क से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है, एपोहन का प्रयोग किस क्रिया को पूरा करने के लिए होता है? एपोहन का प्रयोग किस क्रिया को पूरा करने के लिए होता है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, वृक्क। वृक्क को पूरा करने के लिए होता है। अगला क्वेश्चन है, निषेचन की क्रिया कहाँ होती है? निषेचन की क्रिया कहाँ होती है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, अंडा वाहिनी में। अंडा वाहिनी में निषेचन की क्रिया होती है। जो भी हमारे इस चैनल में नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी क्लास का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे।
अगला क्वेश्चन है, गर्भाशय में शिशु के विकास की जानकारी हेतु किसका प्रयोग किया जाता है? गर्भाशय में शिशु के विकास की जानकारी हेतु किसका प्रयोग किया जाता है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, अल्ट्रासाउंड। अल्ट्रासाउंड इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, भ्रूण के विकास के लिए निम्नलिखित में से किस अंग द्वारा खाद्य की आपूर्ति की जाती है? भ्रूण के विकास के लिए निम्नलिखित में से किस अंग के द्वारा खाद्य की आपूर्ति की जाती है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, बीजांडसन। बीजांडसन इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, स्त्रियों की नसबंदी को कहा जाता है। स्त्रियों की नसबंदी को कहा जाता है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, ट्यूबेक्टमी। ट्यूबेक्टमी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक ग्रंथि नहीं? निम्नलिखित में से कौन एक ग्रंथि नहीं? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, जेठर। जेठर इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, मानव शरीर किस ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कहा जाता है? मानव शरीर किस ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कहा जाता है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, पीयूष। पीयूष इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, मनुष्य के शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि है। मनुष्य के शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, पिट्यूटरी। पिट्यूटरी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, गाय और भैंस के थनों से दूध उतारने के लिए किस हार्मोन की सुई लगाई जाती है? गाय और भैंस के थनों से दूध उतारने के लिए किस हार्मोन की सुई लगाई जाती है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, ऑक्सीटोसिन। ऑक्सीटोसिन इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, थायराइड ग्रंथि में थायरोक्सिन स्रावित करने के लिए उत्तेजित करने वाला अंतःस्रावी हार्मोन कौन सा है? थायराइड ग्रंथि में थायरोक्सिन स्रावित करने के लिए उत्तेजित करने वाला अंतःस्रावी हार्मोन कौन सा है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर एक, T S H. T S H इसका राइट आंसर है। और जो भी हमारे इस चैनल में नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी क्लास का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसकी सुसंक्रिया के कारण मानव शरीर में मिक्सीडीमा होता है? निम्नलिखित में से किसकी सुसंक्रिया के कारण मानव शरीर में मिक्सीडीमा होता है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, अवटु ग्रंथि। अवटु ग्रंथि इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में हार्मोन में से किसमें आयोडीन होता है? निम्नलिखित हार्मोन में से किसमें आयोडीन होता है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर एक, थायरोक्सिन। थायरोक्सिन इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी एक अंतःस्रावी ग्रंथि पीयूष ग्रंथि से स्वतंत्र कार्य कर सकती है? निम्नलिखित में से कौन सी एक अंतःस्रावी ग्रंथि पीयूष ग्रंथि से स्वतंत्र कार्य करती है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, परवटु। परवटु इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, रक्तदाब का नियंत्रण कौन करता है? रक्तदाब का नियंत्रण कौन करता है?
इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर एक अधिवृक्क। अधिवृक्क इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, जीवन रक्षक हार्मोन किस ग्रंथ से स्रावित होते हैं? जीवन रक्षक हार्मोन किस ग्रंथ से स्रावित होते हैं? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर एक एड्रीनल। एड्रीनल इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, इंसुलिन है एक प्रकार का, इंसुलिन है एक प्रकार का, इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो हार्मोन। इंसुलिन एक प्रकार का हार्मोन है। अगला क्वेश्चन है, प्रकाश वर्ष किसकी इकाई है? प्रकाश वर्ष किसकी इकाई है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर एक दूरी। प्रकाश वर्ष दूरी की इकाई है। और जो भी हमारे इस चैनल में नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी क्लास का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा हार्मोन है? निम्नलिखित में से कौन सा हार्मोन है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन इंसुलिन। इंसुलिन हार्मोन है। अगला क्वेश्चन है, कौन सी ग्रंथि इंसुलिन निस्सारण के लिए उत्तरदायी है? कौन सी ग्रंथि इंसुलिन निस्सारण के लिए उत्तरदायी है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो अग्नाशय। अग्नाशय इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, आंख के किस भाग पर वस्तु का प्रतिबिंब बनाता है? आंख के किस भाग पर वस्तु का प्रतिबिंब बनाता है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन रेटिना। रेटिना इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, मानव नेत्र में उपस्थित रेटिना में रंगों में विभेद के लिए उपस्थित होते हैं। मानव नेत्र में उपस्थित रेटिना में रंगों में विभेद के लिए उपस्थित होते हैं। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर एक कॉन्स। कॉन्स इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, आयरिस का क्या कार्य है? आयरिस का क्या कार्य है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन पुतली के आकार को नियंत्रित करना। आयरिस पुतली के आकार को नियंत्रित करता है। अगला क्वेश्चन है, त्वचा का रंग किसके कारण होता है? त्वचा का रंग किसके कारण होता है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन मेलानिन। त्वचा का रंग मेलानिन के कारण होता है। अगला क्वेश्चन है, मानव शरीर का सबसे बड़ा अंग कौन सा है? मानव शरीर का सबसे बड़ा अंग कौन सा है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन त्वचा। त्वचा मानव शरीर का सबसे बड़ा अंग है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ मानव शरीर में सबसे अधिक कठोर होता है? निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ मानव शरीर में सबसे अधिक कठोर होता है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो दलत वलक। दलत वलक इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, मायोग्लोबिन में कौन सी धातु होती है? मायोग्लोबिन में कौन सी धातु होती है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन लोहा। लोहा होती है।
अगला क्वेश्चन है, मानव का सामान्य रक्तदाब कितना होता है? मानव का सामान्य रक्तदाब कितना होता है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर एक, एक सौ बीस बाई अस्सी एम एम एच जी, एक सौ बीस बाई अस्सी एम एम एच जी होता है। अगला क्वेश्चन है, मानव शरीर का तापमान होता है। मानव शरीर का तापमान कितना होता है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, सैंतीस डिग्री सेल्सियस होता है। मानव शरीर का तापमान सैंतीस डिग्री सेल्सियस होता है। अगला क्वेश्चन है, कैप्सूल का आवरण बना होता है। कैप्सूल का आवरण बना होता है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, स्टार्च का। कैप्सूल का आवरण स्टार्च का बना होता है। और जो भी हमारे इस चैनल में नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी क्लास का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। अगला क्वेश्चन है, शहद का प्रमुख घटक है। शहद का प्रमुख घटक है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, फ्रुक्टोज। शहद का प्रमुख घटक फ्रुक्टोज है। अगला क्वेश्चन है, शहद में मुख्यतः होते हैं। शहद में मुख्यतः होते हैं। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, कार्बोहाइड्रेट। शहद में कार्बोहाइड्रेट होते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से सर्वाधिक ऊर्जा प्रदान करता है। निम्नलिखित में से सर्वाधिक ऊर्जा प्रदान करता है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर एक, कार्बोहाइड्रेट सबसे अधिक ऊर्जा प्रदान करता है। अगला क्वेश्चन है, मानव शरीर में कार्बोहाइड्रेट पुनः संग्रह होता है। मानव शरीर में कार्बोहाइड्रेट पुनः संग्रह होता है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, ग्लाइकोजन। ग्लाइकोजन इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, एथलीट को निम्न में से किससे जल्दी और ज़्यादा ऊर्जा मिलती है? एथलीट को निम्न में से किससे जल्दी और ज़्यादा ऊर्जा मिलती है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, कार्बोहाइड्रेट। कार्बोहाइड्रेट इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, रक्त ग्लूकोज स्तर सामान्यतः व्यक्त किया जाता है। रक्त ग्लूकोज स्तर सामान्यतः व्यक्त किया जाता है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर एक, एच जी के एम एम से। एच जी के एम एम से इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, शरीर में ऊतकों का निर्माण किससे होता है? शरीर में ऊतकों का निर्माण किससे होता है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर एक, प्रोटीन। प्रोटीन इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, प्रोटीन को निम्नलिखित में से क्या माना जाता है? प्रोटीन को निम्नलिखित में से क्या माना जाता है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर एक, शरीर का निर्माण करने वाला। शरीर का निर्माण करने वाला माना जाता है। अगला क्वेश्चन है, एंजाइम मूल रूप से क्या है? एंजाइम मूल रूप से क्या है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, प्रोटीन। एंजाइम मूल रूप से प्रोटीन है। अगला क्वेश्चन है, जैविक सिस्टम में रासायनिक क्रिया की प्रक्रिया को तेज करने में उत्तरदायी पदार्थ हैं। जैविक सिस्टम में रासायनिक क्रिया की प्रक्रिया को तेज करने में उत्तरदायी पदार्थ हैं। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, एंजाइम। एंजाइम इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, किसमें प्रोटीन नहीं पाया जाता? किसमें प्रोटीन नहीं पाया जाता? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, चावल। चावल में प्रोटीन नहीं पाया जाता। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसमें प्रोटीन का सबसे अधिक स्रोत पाया जाता है? निम्नलिखित में से किसमें प्रोटीन का सबसे अधिक स्रोत पाया जाता है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, सोयाबीन। सोयाबीन में सबसे अधिक प्रोटीन पाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, शाकाहारी अधिकतम प्रोटीन पाते हैं। शाकाहारी अधिकतम प्रोटीन पाते हैं। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, दालों से। दालों से शाकाहारी अधिकतम प्रोटीन पाते हैं। अगला क्वेश्चन है, प्रोटीन का सर्वप्रमुख स्रोत है। प्रोटीन का सर्वप्रमुख स्रोत है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, सोयाबीन। सोयाबीन प्रोटीन का सबसे ज़्यादा प्रमुख स्रोत है। अगला क्वेश्चन है, मानव शरीर में वसा जमा होती है। मानव शरीर में वसा जमा होती है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, वसा ऊतक में। वसा ऊतक में इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किससे ऊर्जा प्राप्त नहीं होती? निम्नलिखित में से किससे ऊर्जा प्राप्त नहीं होती? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, विटामिन। विटामिन से ऊर्जा प्राप्त नहीं होती। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे रक्षात्मक पदार्थ कहा जाता है? निम्नलिखित में से किसे रक्षात्मक पदार्थ कहा जाता है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, विटामिन। विटामिन इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, गाजर किस विटामिन का समृद्ध स्रोत है? गाजर किस विटामिन का समृद्ध स्रोत है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर एक, विटामिन ए। गाजर विटामिन ए का समृद्ध स्रोत है। अगला क्वेश्चन है, मानव शरीर में विटामिन ए संचित रहता है। मानव शरीर में विटामिन ए संचित रहता है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर एक, यकृत में। यकृत में इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, जो भी हमारे इस चैनल में नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी क्लास का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। रतौंधी का मुख्य कारण किस विटामिन की कमी से है? रतौंधी का मुख्य कारण किस विटामिन की कमी से है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर एक, विटामिन ए। विटामिन ए इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, विटामिन ए उपलब्ध होता है। विटामिन ए उपलब्ध होता है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, गाजर से। विटामिन ए गाजर से उपलब्ध होता है। अगला क्वेश्चन है, थायमिन है। थायमिन है। थायमिन क्या है? थायमिन विटामिन सी है। थायमिन विटामिन सी है। अगला क्वेश्चन है, साइनोकोबालामिन है। साइनोकोबालामिन है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, vitamin B twelve. Vitamin B twelve इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, विटामिन जो खट्टे फलों में पाया जाता है तथा चर्म को स्वस्थ रखने के लिए जरूरी होता है। विटामिन जो खट्टे फलों में पाया जाता है तथा चर्म को स्वस्थ रखने के लिए जरूरी होता है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर एक, विटामिन सी। विटामिन सी खट्टे फलों में पाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, विटामिन सी का सबसे उत्तम स्रोत है। विटामिन सी का सबसे उत्तम स्रोत है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, आंवला। आंवला विटामिन सी का सबसे उत्तम स्रोत है। अगला क्वेश्चन है, विटामिन सी का रासायनिक नाम है। विटामिन सी का रासायनिक नाम है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, एस्कॉर्बिक अम्ल। एस्कॉर्बिक अम्ल इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, एस्कॉर्बिक अम्ल है। एस्कॉर्बिक अम्ल है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर एक, विटामिन। विटामिन इसका राइट आंसर है। और जो भी हमारे इस चैनल में नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी क्लास का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। अगला क्वेश्चन है, दांतों से खून का गिरना किस विटामिन की कमी के कारण होता है? दांतों से खून का गिरना किस विटामिन की कमी के कारण होता है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, vitamin B I. Vitamin B एक इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, किस सब्जी से प्राप्त न होने वाला विटामिन है? किस सब्जी से प्राप्त न होने वाला विटामिन है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, विटामिन डी। विटामिन डी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, प्रातःकालीन धूप में मानव शरीर में निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन उत्पन्न होता है? प्रातःकालीन धूप में मानव शरीर में निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन उत्पन्न होता है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, विटामिन डी। धूप से हमें विटामिन डी प्राप्त होता है। अगला क्वेश्चन है, मछलियों के यकृत के तेल में किसकी प्रचुरता होती है? मछलियों के यकृत के तेल में किसकी प्रचुरता होती है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, विटामिन डी। विटामिन डी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, विटामिन डी के सर्जन के निम्न में से कौन पाया जाता है? विटामिन डी के सर्जन से के निम्न में से कौन पाया जाता है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, कैल्सीफेरोल। कैल्सीफेरोल इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, रक्त स्कंदन में कौन सा विटामिन क्रियाशील होता है? रक्त स्कंदन में कौन सा विटामिन क्रियाशील होता है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, विटामिन के। विटामिन के इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, दांतों में निम्नलिखित में से क्या होता है? दांतों में निम्नलिखित में से क्या होता है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, कैल्शियम। दांतों में कैल्शियम होता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस तत्व का संबंध दांतों की विकृति के साथ है? निम्नलिखित में से किस तत्व का संबंध दांतों की विकृति के साथ है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, फ्लोरीन। फ्लोरीन इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, हृदय की धड़कन को नियंत्रित करने के लिए निम्न में से कौन सा खनिज आवश्यक है? हृदय की धड़कन को नियंत्रित रखने के लिए निम्न में से कौन सा खनिज आवश्यक है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर एक, सोडियम। सोडियम इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, सागरीय खरपतवार किसका महत्वपूर्ण स्रोत है? सागरीय खरपतवार किसका महत्वपूर्ण स्रोत है?
इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, आयोडीन। आयोडीन इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन आयोडीन का सर्वोत्तम स्रोत है? निम्न में से कौन आयोडीन का सर्वोत्तम स्रोत है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर एक, शैवाल। शैवाल इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, उपस्थि तथा हड्डियों के निर्माण एवं संपोषण में आवश्यक तत्व होता है। उपस्थित तथा हड्डियों के निर्माण एवं संपोषण में आवश्यक आवश्यक तत्व होता है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, कैल्शियम। कैल्शियम इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, मानव शरीर में औसत ऑक्सीजन का तत्व कितना प्रतिशत होता है? मानव शरीर में औसत ऑक्सीजन का तत्व कितना प्रतिशत होता है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, पचास प्रतिशत। पचास प्रतिशत इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, मनुष्य लोहा किससे प्राप्त करता है? मनुष्य लोहा किससे प्राप्त करता है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, पालक से। पालक से इसका राइट आंसर है। और जो भी हमारे इस चैनल में नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी क्लास का नोटिफिकेशन आपको मिलता है। अगला क्वेश्चन है, लोहे आवश्यक है। लोहे आवश्यक है, इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर चार, उपयुक्त सभी। लोहे हीमोग्लोबिन व आरबीसी के निर्माण के लिए आवश्यक है, सामान्य स्वास्थ्य बनाए रखने के लिए, शरीर के ऊतकों तथा ऑक्सीजन पहुंचाने के लिए, इन तीनों के लिए भी लोहा आवश्यक है। अगला क्वेश्चन है, सबसे अधिक आयरन किसमें पाया जाता है? सबसे अधिक आयरन किसमें पाया जाता है? इसका राइट आंसर है हाँ ऑप्शन नंबर तीन, हरी पत्तीदार सब्जियों में पाया जाता है। सबसे अधिक आयरन हरी पत्तेदार सब्जियों में पाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, किसमें भरपूर लोहा तत्व पाया जाता है? किसमें भरपूर लोहा तत्व पाया जाता है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, हरी सब्जियों में भरपूर लोहा तत्व पाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, सीमेंट और अस्थियां दोनों में विद्यमान तत्व हैं। सीमेंट और अस्थियां दोनों में विद्यमान तत्व हैं। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, कैल्शियम। कैल्शियम सीमेंट और अस्थियां दोनों में विद्यमान तत्व हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित की कमी से एनीमिया रोग होता है। निम्नलिखित की कमी से एनीमिया रोग होता है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, लोहा। लोहा इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, विटामिन ई का रासायनिक नाम है। विटामिन ई का रासायनिक नाम है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, टोकोफेरोल। टोकोफेरोल इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, मानव शरीर में रक्त का धक्का किस विटामिन से बनता है? मानव शरीर में रक्त का धक्का किस विटामिन से बनता है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर एक, विटामिन के। विटामिन के इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन की खून के जमने में आवश्यक होता है? निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन की खून के जमने में आवश्यक होता है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर एक, विटामिन के। विटामिन के इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, पालक के पत्तों में किसकी मात्रा सबसे अधिक होती है? पालक के पत्तों में किसकी मात्रा सबसे अधिक होती है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, आयरन की मात्रा सबसे अधिक होती है। अगला क्वेश्चन है, विटामिन ई विशेषतः किसके लिए महत्वपूर्ण है? विटामिन ई विशेषतः किसके लिए महत्वपूर्ण है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, लिंग ग्रंथियों की सामान्य क्रिया में। लिंग ग्रंथियों की सामान्य क्रिया में इसका राइट आंसर है। और जो भी हमारे इस चैनल में नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी क्लास का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। अगला क्वेश्चन है, मानव शरीर के कौन से अंग का प्रत्यारोपण नहीं किया जा सकता? मानव शरीर के कौन से अंग का प्रत्यारोपण नहीं किया जा सकता? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, मस्तिष्क। मस्तिष्क इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, कोशिका की आत्महत्या की थैली कहलाता है। कोशिका की आत्महत्या की थैली कहलाता है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर एक, लाइसोसोम। लाइसोसोम इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, अस्सी प्रतिशत से अधिक सेल कोशिका में पाए जाने वाले पदार्थ हैं। अस्सी प्रतिशत से अधिक सेल में पाए जाने वाले पदार्थ हैं। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, जल। जल इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, किसकी उपस्थिति के कारण किसी पादप कोशिका और पशु कोशिका में अंतर पाया जाता है? किसकी उपस्थिति के कारण किसी पादप कोशिका और पशु कोशिका में अंतर पाया जाता है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर एक, क्लोरोप्लास्ट। क्लोरोप्लास्ट इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, गोल्जी काय का प्रमुख कार्य है। गोल्जी काय का प्रमुख कार्य है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, स्रावी। स्रावी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कोशिकांग डीएनए रखता है? निम्नलिखित में से कौन सा कोशिकांग डीएनए रखता है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, माइटोकॉन्ड्रिया। माइटोकॉन्ड्रिया इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, प्रोग्राम्ड सेल डेथ का कोशिकीय एवं आणविक नियंत्रण क्या कहलाता है? प्रोग्राम्ड सेल डेथ का कोशिकीय एवं आणविक नियंत्रण क्या कहलाता है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, एजिंग। एजिंग इसका राइट आंसर है। और जो भी हमारे इस चैनल में नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी क्लास का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। अगला क्वेश्चन है, इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी की खोज की। इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी की खोज की। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर एक, नोल तथा रस्का। नोल तथा रस्का इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, मृदा अपरदन रोका जा सकता है। मृदा अपरदन रोका जा सकता है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, वनों को उगाने द्वारा। वनों को उगाने से मृदा अपरदन रोका जा सकता है। अगला क्वेश्चन है, बाढ़ को रोका जा सकता है। बाढ़ को रोका जा सकता है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, नदियों पर बाँध बनाकर वह वृक्षारोपण करके। नदियों पर बाँध बनाकर वह वृक्षारोपण करके रोका जा सकता है। अगला क्वेश्चन है, मैंग्रोव वनस्पति पाई जाती है। मैंग्रोव वनस्पति पाई जाती हैं। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, सुंदरवन में। सुंदरवन में मैंग्रोव वनस्पति पाई जाती हैं। अगला क्वेश्चन है, मेलाथियान है। मेलाथियान है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, कीटनाशी। कीटनाशी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, हीलियम की खोज किसने की थी? हीलियम की खोज किसने की थी? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, लोकियर। लोकियर ने हीलियम की खोज की थी। अगला क्वेश्चन है, मानव शरीर में पाई जाने वाली सबसे बड़ी कोशिका कौन है? मानव शरीर में पाई जाने वाली सबसे बड़ी कोशिका कौन है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, तंत्रिका कोशिका। तंत्रिका कोशिका इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, पेंसिल का लिखा जाने वाला भाग किससे बना होता है? पेंसिल का लिखा जाने वाला भाग किससे बना होता है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर एक, ग्रेफाइट। ग्रेफाइट इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, क्वाकर्स के कण समझे जाते हैं जो उत्पन्न करते हैं। क्वाकर्स के कण समझे जाते हैं जो उत्पन्न करते हैं। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, प्रोटीन। प्रोटीन इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, फलों को कृत्रिम रूप से पकाना किसका मुख्य गुण है? फलों को कृत्रिम रूप से पकाना किसका मुख्य गुण है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, एथिलीन। एथिलीन इसका राइट आंसर है। और जो भी हमारे इस चैनल में नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी क्लास का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। अगला क्वेश्चन है, आलू में झुलसा रोग का कारक क्या है? आलू में झुलसा रोग का कारक क्या है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, कवक। कवक इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, फसलों का कौन सा क्रम प्रोटीन की बढ़ती मात्रा के अनुरूप है? फसलों का कौन सा क्रम प्रोटीन की बढ़ती मात्रा के अनुरूप है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, चना, मटर, मूंगफली, सोयाबीन। चना, मटर, मूंगफली, सोयाबीन इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, हाइड्रा किस वर्ग का प्राणी है? हाइड्रा किस वर्ग का प्राणी है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, फाइलम सिलेंटेरेटा। फाइलम सिलेंटेरेटा इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, बायोगैस किस क्रिया द्वारा उत्पन्न होता है? बायोगैस किस क्रिया द्वारा उत्पन्न होता है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, किण्वन। किण्वन इसका राइट आंसर है। बायोगैस किण्वन के द्वारा उत्पन्न होता है। अगला क्वेश्चन है, ओलेरीकल्चर के तहत किसका अध्ययन किया जाता है? ओलेरीकल्चर के तहत किसका अध्ययन किया जाता है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर एक, साग सब्जी का। साग सब्जी का इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, टाइप मेटल में किसका विघटन होता है? टाइप मेटल में किसका विघटन होता है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर चार, उपयुक्त सभी। टाइप मेटल में सीसा, एंटीमनी, टिन, इन तीनों का उपयोग होता है। अगला क्वेश्चन है, मनुष्य में किस कशेरुकी पर खोपड़ी का संपूर्ण भार होता है? मनुष्य में किस कशेरुकी पर खोपड़ी का संपूर्ण भार होता है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, एटलस। एटलस इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, लार का टाइलिन किस माध्यम से सक्रिय होता है? लार का टाइलिन किस माध्यम से सक्रिय होता है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, हल्का अम्लीय। हल्का अम्लीय इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, पृथ्वी में पलायन वेग का मान कितना है? पृथ्वी में पलायन वेग का मान कितना है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर एक, ग्यारह पॉइंट दो किलोमीटर प्रति सेकंड। ग्यारह पॉइंट दो किलोमीटर प्रति सेकंड है। अगला क्वेश्चन है, बिना मिट्टी के पौधे को पोषक तत्वों से युक्त घोल में उगाने की क्रिया कहलाती है। बिना मिट्टी के पौधे को पोषक तत्वों से युक्त घोल में उगाने की क्रिया कहलाती है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, हाइड्रोपोनिक्स। हाइड्रोपोनिक्स इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, यूरिया में नाइट्रोजन का प्रतिशत कितना होता है? यूरिया में नाइट्रोजन का प्रतिशत कितना होता है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर एक, छियालीस प्रतिशत। छियालीस प्रतिशत इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, एलिसा नामक परीक्षण किस रोग के निदान के लिए किया जाता है? एलिसा नामक परीक्षण किस रोग के निदान के लिए किया जाता है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर एक, एड्स। एड्स इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, ईख में रेड रोट नामक बीमारी का कारण क्या है? ईख में रेड रोट नामक बीमारी का कारण क्या है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, फंजाई। फंजाई इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, लाल रक्त कण का जीवन काल है। लाल रक्त कण का जीवन काल है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, नब्बे से एक सौ बीस दिन। लाल रक्त कण का जीवन काल नब्बे से एक सौ बीस दिन तक होता है। अगला क्वेश्चन है, ट्रेकोमा रोग शरीर के किस भाग को प्रभावित करता है? ट्रेकोमा रोग शरीर के किस भाग को प्रभावित करता है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, आंख। आंख इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन विटामिन जल में घुल जाता है? निम्न में से कौन विटामिन जल में घुल जाता है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, विटामिन बी। विटामिन बी जल में घुल जाता है। और जो भी हमारे इस चैनल में नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी क्लास का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। अगला क्वेश्चन है, टाइलिन किस ग्रंथि से उत्पन्न होती है? टाइलिन किस ग्रंथि से उत्पन्न होती है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, लार ग्रंथि। टाइलिन लार ग्रंथि से उत्पन्न होती है। अगला क्वेश्चन है, ग्रेनाइट का अपशल्कन किस तरह की प्रक्रिया मानी जाती है? ग्रेनाइट का अपशल्कन किस तरह की प्रक्रिया मानी जाती है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, यांत्रिक अपक्षय। यांत्रिक अपक्षय इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, मेरी कल्चर में किसका उत्पादन किया जाता है? मेरी कल्चर में किसका उत्पादन किया जाता है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, समुद्री जीवों। समुद्री जीवों इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, रॉकेट को उड़ाने में कौन सा ईंधन इस्तेमाल किया जाता है? रॉकेट को उड़ाने में कौन सा ईंधन इस्तेमाल किया जाता है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, तरल हाइड्रोजन। तरल हाइड्रोजन रॉकेट को उड़ाने में प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, ग्लूकोमा बीमारी मानव शरीर के किस अंग से संबंधित है? ग्लूकोमा बीमारी मानव शरीर के किस अंग से संबंधित है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, आंख। आंख इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, गोल कृमि से होने वाला रोग। गोल कृमि नीमाटोड से होने वाला रोग, इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर एक, फाइलेरिया। फाइलेरिया इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, जैनिको प्रौद्योगिकी है। जैनिको प्रौद्योगिकी है, इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, अनुवांशिक रोगों की पूर्व सूचना प्राप्त करने की तरकीब। अनुवांशिक रोगों की पूर्व सूचना प्राप्त करने की तरकीब इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किसमें प्रकाश की चाल अधिकतम होती है? निम्न में से किसमें प्रकाश की चाल अधिकतम होती है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर एक, निर्वात। निर्वात इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, किस विटामिन की कमी से शारीरिक वृद्धि में रुकावट आती है और व्यक्ति अर्क और व्यक्ति अरक्तता का शिकार हो जाता है? किस विटामिन की कमी से शारीरिक वृद्धि में रुकावट आती है और व्यक्ति अरक्तता का शिकार हो जाता है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, vitamin B six. Vitamin B six इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, वायुमंडल में किस गैस की उपस्थिति के कारण वरुण ग्रह हरा प्रतीत होता है? वायुमंडल में किस गैस की उपस्थिति के कारण वरुण ग्रह हरा प्रतीत होता है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, मीथेन। मीथेन इसका राइट आंसर है। और जो भी हमारे इस चैनल में नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी क्लास का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। अगला क्वेश्चन है, ग्लूकोज के एक अणु द्वारा 21 कैलोरी ऊर्जा किस क्रिया के द्वारा होती है? ग्लूकोज के एक अणु द्वारा 21 कैलोरी ऊर्जा किस क्रिया के द्वारा होती है?
इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, ऑक्सी श्वसन। ऑक्सी श्वसन इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, मानव चेहरा कितनी हड्डियों से बना होता है? मानव चेहरा कितनी हड्डियों से बना होता है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, चौदह। मानव चेहरा चौदह हड्डियों से बना होता है। अगला क्वेश्चन है, लाल रक्त कण की जीवन अवधि कितनी होती है? लाल रक्त कण की जीवन अवधि कितनी होती है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, एक सौ बीस दिन। एक सौ बीस दिन इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, समुद्री घोड़ा किसका उदाहरण है? समुद्री घोड़ा किसका उदाहरण है? इसका राइट आंसर है मत्स्य वर्ग का। समुद्री घोड़ा मत्स्य वर्ग का उदाहरण है। खाना न चिपकने वाले बर्तनों में निम्नलिखित में से किसकी एक पतली परत होती है? खाना न चिपकने वाले बर्तनों में निम्नलिखित में से किसकी एक पतली परत होती है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, टेफ्लॉन। टेफ्लॉन इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, लोह अयस्क की सबसे उत्तम किस्म कौन सी है? लोह अयस्क की सबसे उत्तम किस्म कौन सी है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर एक, मैग्नेटाइट। मैग्नेटाइट इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, पृथ्वी से हम चंद्रमा के कितने प्रतिशत भाग को देख सकते हैं? पृथ्वी से हम चंद्रमा के कितने प्रतिशत भाग को देख सकते हैं? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, उनसठ प्रतिशत। उनसठ प्रतिशत इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, खट्टे दूध में उपस्थित होता है। खट्टे दूध में उपस्थित होता है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर एक, लैक्टिक अम्ल। खट्टे दूध में लैक्टिक अम्ल उपस्थित होता है। अगला क्वेश्चन है, रॉकेट में प्रयुक्त ईंधन कहलाता है। रॉकेट में प्रयुक्त ईंधन कहलाता है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर एक, नोदक। नोदक इसका राइट आंसर है। और जो भी हमारे इस चैनल में नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी क्लास का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। अगला क्वेश्चन है, सीमेंट का जमना कैसी प्रतिक्रिया है? सीमेंट का जमना कैसी प्रतिक्रिया है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, ऊष्माक्षेपी। ऊष्माक्षेपी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, पानी जब जमकर बर्फ बन जाता है तब उसका आयतन क्या होता है? पानी जब जमकर बर्फ बन जाता है तो उसका आयतन क्या होता है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, उसका आयतन बढ़ जाता है। उसका आयतन बढ़ जाता है। अगला क्वेश्चन है, विद्युत बल्ब को भरने में प्रयोग किया जाता है। विद्युत बल्ब को भरने में प्रयोग किया जाता है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, आर्गन का। आर्गन का प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से वायरस द्वारा कौन सा रोग फैलता है? निम्नलिखित में से वायरस द्वारा कौन सा रोग फैलता है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, पोलियो। पोलियो फैलता है। अगला क्वेश्चन है, सिल्वर पर काला धब्बा किसके कारण उत्पन्न होता है? सिल्वर पर काला धब्बा किसके कारण उत्पन्न होता है?
इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, सल्फाइड। सल्फाइड इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, प्लास्टर ऑफ पेरिस का क्या उपयोग है? प्लास्टर ऑफ पेरिस का क्या उपयोग है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर चार, सभी। शल्य चिकित्सा में, सांचा बनाने में, मूर्तियां बनाने में, ये सभी प्लास्टर ऑफ पेरिस का उपयोग है। अगला क्वेश्चन है, पृथ्वी के ध्रुव की ओर वस्तु का भार, पृथ्वी के ध्रुव की ओर वस्तु का भार क्या होता है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर एक, बढ़ जाता है। पृथ्वी के ध्रुव की ओर वस्तु का भार बढ़ जाता है। अगला क्वेश्चन है, निमोनिया रोग से प्रभावित होने वाला शरीर का भाग है। निमोनिया रोग से प्रभावित होने वाला शरीर का भाग है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर एक, फेफड़ा। फेफड़ा इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, हमारे सेशन का यह लास्ट क्वेश्चन है, शुष्क बर्फ है, शुष्क बर्फ है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर एक, ठोस कार्बन डाइऑक्साइड। ठोस कार्बन डाइऑक्साइड इसका राइट आंसर है। तो ये था हमारा आज का सेशन। कैसा लगा आपको सेशन कमेंट कीजिए। हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब तथा बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि हमारी क्लास का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।